नमस्ते मैं हूँ शिल्पा वेलकम टू इजी कूकिंग विशिल्पा आज की जो सामबार की रेसीपी बनाने जा रहे हैं वो साउथ इंडिया में तो फेमस है ही लेकिन अब तो पूरे वर्ल्ड में फेमस हो गई ये रेसीपी मुझे 30 साल पहले मेरी एक दोस्त चित्रा कुमा करने बताई थी वही आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूं तो चलिए बनाते हैं सामबार गरम किये हुए पैन में हम चार से पाच चमच तेल डालेंगे अब इसमें राई डालेंगे राई क्रैक होने के बाद कटा हुआ प्याच डालेंगे अब इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर कड़ी पत्ता अब हम इसमें एक एक करके सारी कटी हुई सबजिया डालेंगे कड़ू आलू ड्रम स्टिक्स कटे हुए बैंगन कटा हुआ गाजर इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिला लेंगे और चार पाच मिनट के लिए अच्छे से बूलना है इसमें हम उपर से नमक डालेंगे अब ही इसमें चार से पाच चमज इमली का पल्प डालेंगे अच्छे से मिक्स कर लिजिए इसमें अब हल्दी पौडर लाल मिर्च पौडर दो से तीन चमज सामबार पौडर ये सब चीजें अच्छे से मिला लिजिए और इसमें अब हम डालेंगे पानी ये सारी सबजिया हमें इस पानी में पकानी हैं इसलिए पानी का प्रमान थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हो ये सबजिया पकने के लिए आठ से दस मिनिट लगेंगे तो धकन बंद करके हम रखेंगे अब देखिए सबजिया पक गई है इसमें हम तूर की पकाई हुए डाल डाल रहे हैं अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए सामबार थोड़ा सा पतला ही होता है आपको जिस प्रकार की कंसिस्टन से चाहिए उस प्रकार आप पानी डालिए उपर से कटा हुआ धनिया डालिए आपका सामबार तयार हो गया इडली या संबर बड़े के साथ एंजोई कीजिए आपका फिरेक कॉमेंट और सब्सक्राइब